कल निर्मला सीता रमन जी ने एक ब्यान दिया और आज प्रमुक्ता से अख़वारों में छपा भी है कि उन्होंने कहा है कि पेट्रोल और डीजल के उपर Central Excise Duty वो कम इसले नहीं कर सकते क्योंकि Oil Bond UPA के टाइम के उपर जो शुरुवात करी गई थी उसकी वज़े से वो पेट्रोल और डीजल पे एक्साइज कम नहीं कर सकते जो महंगाई पेट्रोल और डीजल की बढ़ रही है और उसकी वज़े से जो दूसरी महंगाई बढ़ रही है उसका सिरफ और सिरफ एक कारण ये है कि पेट्रोल और डीजल और पेट्रोलियम प्रोडक्स के उपर टैक्सेज तीन गुना बढ़ा दिये गए अभी मैं आकड़ों के द्वारा आपको बताऊंगा और वो सब आपको हम लोग देंगे कि पेट्रोल और डीजल और पेट्रोलियम प्रोडक्स पे टोटल टैक्सेज तीन गुना बढ़ा दिये गए और सबसीडी बारा गुना कम कर दी गई बारा गुना सबसीडी कम करी गई है पेट्रोल डीजल के अंदर आज हम ये रिकॉर्ड के उपर कहना चाहते हैं और कॉंग्रेस पार्टी आरोप लगाना चाहती है कि इंदर सरकार के उपर कहना चाहती है कि आम जनता की जेबों के उपर बोज केवल इसलिए ये मोधी सरकार डाल रही है कि उन्होंने सबसीडी को बारा गुना कम कर दिया और टैक्स तीन गुना बढ़ा दिया जिसकी वज़े से आज पेट्रोल और डीजल की मार साधारण जनता को पढ़ रही है अब मैं आकडों के माध्यम से आपको बताऊंगा आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि दो हजार बीस इकिस के अंदर चार लाख त्रेपन हजार करोड रुपया चार लाख त्रेपन हजार करोड रुपय की टैक्स कलेक्शन सिंस्ट्र गवर्मेंट की हूई है पीट्रूल और डीजल से और बावजूथ इसके कि आप यह सोसकते हैं कुरोनकाल के दोरान पैट्रूल और डीजल की बिक्री कम हुई है बावजूत इसके 4,53,000 करोड उपे और कॉंग्रे समय का टैक्स कलेक्शन था जो 1,52,000 करोड का टैक्स कलेक्शन था 2013-14 में जो की 3 गुना बढ़कर के 4,53,000 करोड का हो गया हमारे समय के उपर 1,52,000 करोड का था जो बढ़कर के 4,53,000 करोड का हुआ है और सबसीडी हमारे आखरी वर्ष के अंदर सबसीडी एक लाग 47,000 करोड थी एक लाग 47,000 करोड की सबसीडी थी और अब सबसीडी इस वर्ष कितनी है सिरफ 12,231 करोड सिरफ 12,000 हमारे समय के उपर इससे 12 गुना जैदा 14,000 करोड की सबसीडी थी और 12 गुना सबसीडी घटा क करके 12,000 करोड के उपर ये लेकर के आए हैं जिसकी वज़े से आज साधारन जनता के उपर मार पढ़ रही है अब हम मुख्य मुद्दे पे आते हैं जिसकी शुरुवात करी थी ओयल बॉंड्स के उपर ओयल बॉंड्स निर्मला सीता रमन जी कहती है कि ओयल बॉंड्स के सर्विसिंग की वज़े से ओयल बॉंड्स जो हम लोगों ने यूपिय सरकार ने जो लिये थे जो फ्लोट करे थे उसकी वज़े से वो एक साइस जूटी कम नहीं कर रहे हैं हम लोगों ने आपको एक ये पूरा का पूरा जो चार्ट हम लोग आपको बना करके दे रहे हैं, इस चार्ट के अंदर हम लोगों ने दिया है कि 2014-15 से लेकर के अब तक के कितना पैसा किंद सरकार को oil bonds की servicing के लिए देना पड़ा, आज कुछ अख़बारों ने भी इसको जिकर किया है, 2014-15 में प्रिंसिपल रीपेमेंट जो केवल एक बार करने की जरुबत थी 3500 करोड उपया, और इंट्रेस्ट पेमेंट हर साल लगबग 9990 करोड के करीब हर साल दिया जा रहा है, कुल मिला करके पिछले साथ वर्षों के अंदर oil bond के servicing और रीपेमेंट के उपर 73400 करोड उपया केवल खर्च हुआ है, 74400 करोड उपया, और 73400 करोड उपया oil bond की servicing के उपर 7 वर्ष में खर्च हुआ है, और 7 वर्ष के अंदर tax collection कितना हुआ है, 22,344 करोड तो 22,344 करोड उपया जो tax collection हुआ है, उसमें से केवल 73,440 करोड उपया, यानि सिरफ 3.2% total tax collection में से oil bond के में खर्च हुआ है, सिरफ 3.2%, तो 3.2% सिरफ आपका tax collection में से oil bond की servicing में खर्च हो रहा है, और आप tax को तीन गुना आप बढ़ा रहे हो, subsidy को आप जो है कम करके 12 गुना subsidy कम कर रहे हो, तो ये किस चीज़ से आप इस चीज़ का कैसे क्या explanation आप देते हो, और घूम फिर करके आप oil bond के उप़र आते हो, मैं आप लोगों को इस बीच में और बताना चाहता हूं कि oil bond कोई, यूपिया ये कॉंग्रेस ने शुरू नहीं किया था, पहला oil bond पहली एप्रिल 2002 को 9000 करोड उपे का, वाजपई जी की सरकार ने उसको float किया था, सबसे पहला oil bond, और उसका जो दे देट थी, जो उसकी repayment देट थी, वो 2009 को थी, जो कि UPA government ने दिया, तो हम लोगों ने तो कभी भी इस चीज़ का short नहीं मचाया, कि 9000 करोड उपेया वाजपई जी देखर के चलेगे, क्योंकि ये इतना छोटा amount होता है, oil bond का servicing का total tax collections में से, कि इस चीज़ का असर negligible होता है, और इसी वज़े से ये float किये जाते हैं, तो आप सोचिए कि पूरे के पूरे tax collection में से, सरफ 3.2% जिसमें से खर्च होना है, और अभी भी इस वर्ष 20,000 करोड उपेय का total oil bond के उपर repayment का, और इसके interest का दोनों का इस वर्ष खर्च होना है, और पांच लाग करोड से उपर का tax revenue आने वाला है, तो पांच लाग करोड में से सब 20,000 करोड उपया देने की जरूर पड़ेगी, तो 20,000 करोड उपया अब जो है oil bond पे देना पड़ेगा, और Congress अपने समय के उपर 1,50,000 करोड के करीब जो है subsidy दिया करती थी, और आपको सिरब 20,000 करोड उपय का आपको oil bond का आपको वापस repayment करना है, जो कि मुश्किल से 3% के करीब आपका पड़ता है, तो कैसे आप ये कह सकते हो कि excise duty हम कम नहीं कर सकते, क्योंकि oil bond का UPA ने लिया है, तो ये सरासर जूट है, तो कृपया जूट बोल करके लोगों को गुम्राण ना किया जाए, निर्बला सीता रमन जी और मोधी सरकार से हम लोग ये कहना चाहते हैं, और ये WhatsApp इंडस्री के अंदर ये उटा सीधा चलाना बंद करें, सच्चाई से लोगों को अगद कराएं, लोगों की जेवों पर आप डाका डाल रहे हैं, इसलिए डाका डाल रहे हैं, कि आपने कॉर्परेट सेक्टर के अंदर, कॉर्परेट हाउजेस के अंदर, हम दो हमारे दो, अपने मित्र पूंजी पत्यों को फाइदा पहुचाने के लिए, जो आप लोगों ने उनको टैक्स में रियायत दी है, उसका टैक्स का भरपाई करने के लिए, आप लोग खम्याजा भुकताने के लिए, आम जनता के उपर बोज डाला जा रहा है, यह हमारा सीधा-सीधा कहना मोधी सरकार को है, तो इसलिए हमारी सीधी-सीधी मांग यह है, कि अंतराश्टिय स्थर के उपर क्रूड ओयल प्राइजेज अभी कम हो रहे हैं, अंतराश्टिय स्थर के उपर क्रूड ओयल प्राइजेज कम हो रहे हैं, लेकिन हिंदुस्तान में कम नहीं हो रहे हैं, सीधे के सीधे एकदम से कम किया जाना चाहिए पेट्रोल और डीजल को जीएस्टी के अंदर लेकर के आया जाना चाहिए दूसरा हमारा कहना यह है और तीसरा की सेंटर गौर्वर्मेंट को एकदम से अपनी एकसाइस ड्यूटी जो उन्होंने बढ़ाई है पिछले साथ वर्षों के अंदर उसको वापस लेकर के जब तक जीएस्टी बे नहीं लाते जब तक उसको वापस लाकर के यूपिये के टाइम की जो पेट्रोल और डीजल है उसको अगर करें तो एकदम से सीधे के सीधे 30 रुपे पर लीटर तो सीधे के सीधे लगबग कम हो और सीधे सीधे हम लोग केंद सरकार को कहना चाहते हैं कि भाने बाजी बंद करें कभी आपके मंतली कहते हैं कि पंडित जोहाला नहरू जी की 1947 की स्पीच की वज़े से आज महंगाई बढ़ रही है कभी आपके मंतली कहते हैं कि ओईल बॉंड जो यूपिये नहीं करा था उसकी वज़े से बढ़ रही हमने तो नहीं कहा था कि इसकी शुरुवात वाजपई जी की सरकार में 9000 करोड उपे का ओयल बॉंड आप लोगों ने शुरू कर इस वज़े से बढ़ रहा तो दूसरों के उपर अप तो साथ वर्ष हो गए आपको सत्ता में आये हुए तो द अपने घर को और अपने महकमे को ठीक करें दुरुस करें ताकि देश की जंता को इस महंगाई से रहत मिल सके धन्यवाद